Good morning students, class eighth के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका मैं स्वागत करता हूं अपनी क्लास में। मैं हूं Akash sir. Today we are going to start the final part of the judiciary in civics political science कल फाइनल पार्ट है। In principle all citizen of India can approach the courts in the country and seek the justice. सैद्धांतिक रूप से जितने भी सिटीजन हैं भारत के, वो जो है कोर्ट में जा सकते हैं और अपना न्याय प्राप्त कर सकते हैं। बट इन रियलिटी, लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं है। मुझे पता है, आप खुद सोचिए। Court are not easily accessible. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि न्याय नहीं मिलता है, लेकिन कोर्ट जो है ईजी नॉट ईजीली एक्सेसिबल है। वे हर कोई उसमें ईजीली एक्सेसिबल ही नहीं है। हर आज जो जिसे हम स्वतः ही बड़े आराम से हम एक्सेस कर सकें। फॉर अ वास्ट मेजोरिटी, क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा है और लोग गरीब ज़्यादा हैं। For a vast majority of poor in India, Bharat में जितनी गरीबी गरीबी है, it is very difficult to approach the courts. ये बड़ा ही मुश्किल है कि कोर्ट में हम जाएं, ठीक है, टू अप्रोच द कोर्ट, मतलब कोर्ट की जो जितनी भी चीज़ें हैं हम सुविधाएं प्राप्त कर सकें। Legal procedures involve a lot of money. जितने भी लीगल प्रोसीडर होते हैं, कानूनी जो वो होते हैं, प्रक्रिया होती है कानूनी, उसमें बहुत सारे धन की आवश्यकता है। And paper work takes up lot of time, और बहुत सारा समय लेते हैं। Therefore poor people often avoid to go to the courts and go and get justice. इसलिए जो गरीब लोग हैं वो बेचारे कोर्ट नहीं जाना चाहते हैं और ना ही उन्हें जस्टिस मिल पाता है, ठीक है, ये वास्तविकता है। The Supreme Court therefore devised a mechanism of public interesting litigation और PIL। इसलिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने एक तरीका निकाला है कि आप PIL दायर कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन और PIL in the early nineteen eighties in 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 order to increase access to justice, जिससे कि सभी को जो है न्याय प्राप्त हो सके, ठीक है। अब ये है क्या, it allowed any individual or organisation to file a PIL in the High Court or the Supreme Court on behalf of these of these whose rights were being violated. यानी कोई भी व्यक्ति जिसके जो है राइट्स हैं, जिसके अधिकार जो हैं छीने गए हैं, दबाए गए हैं, वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जो है PIL दायर कर सकता है, ठीक है। पब्लिक क्या कहते हैं, इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये आपको याद रखनी है। The legal process was greatly simplified and even a letter or telegram addressed to the Supreme Court or High Court could be treated as PIL. आप एक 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 लेटर के थ्रू, टेलीग्राम के थ्रू भी आप PIL दायर कर सकते हैं, ओके। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, माय डियर स्टूडेंट्स, तो इसका अंतिम आ, अंतिम उस पे पहुंच चुके हैं, अंतिम पड़ाव पे हम जुडिशियल सिस्टम पे जानते हैं, अंतिम टॉपिक हैं कुछ। It is a mechanism of courts that citizen can approach when a law is violated. जब कभी भी कोई कानून जो है वायलेट किया जाए, दबाया जाए, तो आप जो है जुडिशियल अप्रोच, जुडिशियल सिस्टम उसमें सहायता करता है। एक तरह की एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, ठीक है स्टूडेंट।
Judicial review, that is most important. The judicial has the power to modify or cancel particular law passed by the parliament if it finds that they do not adhere to the constitution. अगर वे कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ हैं या संविधान को फॉलो नहीं कर रहे हैं, जो पार्लियामेंट ने जो लॉ पास किए हैं, तो जो जुडिशियरी के पास अधिकार है कि वो उन्हें कैंसिल कर सकता है। This is known as judicial review. इसे ही जुडिशियल रिव्यू कहते हैं, ठीक है, न्यायिक पुनरावलोकन कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टूडेंट, नहीं तो अगर ये नहीं हो तो डेमोक्रेसी आपकी खतरे में पड़ जाएगी, ठीक है। फिर तो जो सरकार जो है रहेगी वो नए नए कानून लाएगी, क्योंकि पार्लियामेंट में जो है उसके ज़्यादा एमपी होंगे तो नए नए कानून जो है पास करवाएगी। उस कंडीशन में आपकी जो है डेमोक्रेसी खतरे में पड़ जाएगी। जिस तरह से आपका किसान आंदोलन हुआ था, किसान बिल, तो वायलेशन देखते हैं। It means breaking a law और एन और encroaching someone's fundamental right. Violation मतलब होता है या तो कानूनों को तोड़ना या किसी व्यक्ति के कानूनी अधिक अधिकार जो है फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करना। आगे है separation of power. It means that the powers of the state and the powers of the judiciary are separated, है ना। आर्टिकल 50 मैंने बताया था कि स्टेट और जुडिशियरी के पावर सेपरेटेड हैं and this is most important. कभी भी जो न्याय न्यायपालिका है वह कार्यपालिका से संबंध नहीं रख सकती, ठीक है, यानी न्यायपालिका कार्यपालिका से स्वतंत्र है। Independent judiciary, it means that the judiciary is not the government, जो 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 न्यायपालिका है वो सरकार नहीं है, and does not act on its behalf, और ना ही उसके बिहाफ पर कार्य करती है, ठीक है। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। इसके क्वेश्चन आंसर मैं आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। स्टूडेंट आपको आज इतना करना है, मुझे ये बताना है, यहाँ एक इंपॉर्टेंट देख रखा है separation of power. Separation of power India के किस आर्टिकल में है, ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में है सेपरेशन ऑफ पावर, ठीक है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल आप मुझे कमेंट करके बताइए कि किस आर्टिकल में है कि स्टेट और जो है आपकी जो जुडिशियरी है उसके पावर जो है अलग, मतलब स्टेट और जुडिशियरी में कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। Thank you very much, आज के लिए इतना काफ़ी है। तो I hope you will understand that. Now comment करके दिखाइए। और कुछ बच्चे तो शायद क्लास ही नहीं करते और ना ही कमेंट करते हैं, सिर्फ रिया और पूजा, पूजा राघव, रिया चौधरी और यही दो बच्चे जो हैं नियमित रूप से या कंटिन्यूसली जो है क्लास कर रहे हैं Civics की, पॉलिटिकल साइंस की। इन्होंने कल बहुत ही जवाब शानदार उत्तर दिया था आर्टिकल 124, इन्होंने बहुत अच्छा बताया था। Thank you very much.